आखिरकार हमने वो पुराने फोटो एल्बम देख लिए, देखो वो हमारी शादी की पहली तस्वीर है हाँ, बिल्कुल, हम वक्त के साथ कितने बदल गए हैं, है ना? हाँ, बिल्कुल, और तब से अब तक हिंदू समाज में भी बहुत कुछ बदल गया है कैसे? याद है, 1948 में डॉक्टर, अमबेटकर ने हिंदू कोड विल्क को पेश किया था उसका उदेश्य हिंदू समाज में समाजिक बदलाव लाना था समाजिक बदलाव, कैसे? जी, ये बिल महिलाओ के अधिकारों को मजबूत करने, उन्हें उनके परिवार की समपत्ती में समादता देने और विवाह तलाव के नियमों में सुधार करने के लिए था वाकई, उस समय विवाह और तलाव के मामने बड़े कंट्रिका थे हाँ, और जैसे ही बिल पारित हुआ, हिंडू समाज में बहुत सारे बदलाव आये महिलाओ को अधिक अधिकार मिले, उनका स्थान मजबूत हुआ, और समाज में उनकी भूमिका बदली पर उस बिल की खिलाफ तो की योग थे, है ना? हाँ, कुछ परंपरागत सोच वाले लोग उस बिल के खिलाफ थे उन्हें लगा कि ये पुरानी माननेताओ को खत्रे में डाल सकता है लेकिन आखिरकार बिल पारित हुआ और कुछ बदलाव तो हुआ, है ना? हाँ, बिलकुल, महिलाओ को उनके अधिकार मिले, दलितों को भी समानता मिली और हिंदू समाज में बदलाव आया वाकई, हमारे दीश में अमबेटकर की मेहनत ने समाज में सुधार लाया हाँ, वो हमारे समाज के महान नेता थे, उनके प्रती हमें गर्व होना चाहिए यदि आपको यह वीडियो पसंद आया, तो लाइक करें, कमेंट करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें